तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही बेहतरीन प्लान के जो कि टिन सेट के साथ है। आपको मैं बताने वाला हूँ, ग्रामीण का ये घर है, अगर आप गांव में रहते होंगे तो आप जानते होंगे टिन सेट आगे रखवाया जाता है। उसी को देखते हुए इस प्लान को मैंने डिस्क्राइब किया है, बनाया है। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, वो हमें बता रहे सर कि मुझे एक लो बजट हाउस चाहिए ग्रामीण इलाके के लिए, तो उन्हीं के कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया। बहुत ही बेहतरीन सा मॉडल होने वाला है, जिसका साइज़ है तीस बाई पैंतीस फीट। तीस फीट इसका फ्रंट है, पैंतीस फीट ओवरऑल बारंदे से लेकर यहाँ तक की लंबाई है। तो इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे बहुत ही बेहतरीन तरीके से। तो बने रहिए स्टूडियो में लगातार। मैं हूं पवन झागड़े और आप दिख रहे हैं अपना चैनल small house plan. यदि आपने दोस्तों अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। Small house plan पर आपको दोस्तों लगातार अपडेटेड नए नए मॉडल्स मिलते रहते हैं, तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए जिससे आप लगातार अपडेटेड वीडियो पाते रहें। आज का जो टॉपिक है, आज का जो आपका मॉडल्स है वो आप देखिएगा। फ्रंट एलिवेशन ये आपका दिख रहा है, ये स्लोप है जहाँ से आप अंदर जाएंगे, और ये आपका टिन सेट आगे रखा हुआ है और ये स्टेयर्स है और ये पूरा फर्स्ट फ्लोर क्रिएट किया है मैंने। तो चलो इसका ग्राउंड फ्लोर है उसे मैं डिस्कस कर लेता हूँ। तो ये देखिए कि इसका ग्राउंड फ्लोर है। ग्राउंड फ्लोर पर आगे टीन रखा हुआ है, आपको ये देखिए दिख रहा है, चार पिलर हैं उसी पर टीन टिका हुआ है। इसका मेन डोर आपका ये है। चलो मैं इस टीन को हटा कर अब आपको प्रॉपर तरीके से घर को दिखाता हूँ, इससे प्रॉपर तरीके से समझ पाएँ। तो ये देखिए मैंने टिन सेट यहाँ से हटा दिया, आपका पिलर्स आपका दिख रहे होंगे चारों पिलर्स, और ये आपका बारंदा टाइप का जो था वो दिख रहा है। ये मेन डोर है, दोनों तरफ विंडो लगा है जिससे आपका वेंटिलेशन हो सके। तो मेन डोर से जैसे आप एंट्री करते हैं तो आप देखिएगा घर के आंगन में आ जाते हैं। घर के आंगन में आने के बाद ये आपको स्टेयर्स मिल जाती हैं, यहाँ से आप चढ़ना स्टार्ट करेंगे, टर्न होकर वापस आएंगे। उसी के नीचे लेट एंड बाथ एक बड़ा सा मैंने क्रिएट कर दिया है। और इस कॉर्नर की बात करें तो इस कॉर्नर पर एक बेडरूम बना दिया है। इधर बात करें तो इधर आपको दो बेडरूम मिल जाते हैं, एक इस कॉर्नर पर, एक फ्रंट में, और बीच में आपका किचन एरिया क्रिएट कर दिया है। तो कुल मिलाकर तीस बाई पैंतीस फीट में आपको तीन बेडरूम मिलते हैं, जो कि आप देख पा रहे होंगे। लेकिन आगे का जो एरिया है लगभग मैंने आठ फीट का ये बारंदा दिया है, आठ फीट पहले से ही छोड़ दिया है, तो पैंतीस में आप आठ कम कर दीजिएगा तो लगभग आपका वही ट्वेंटी सेवन बनता बचता है। तो ट्वेंटी सेवन में ट्वेंटी सेवन क्रॉस थर्टी में मकान बना हुआ है, मतलब कि तीस फीट इसका लंबाई है और सत्ताईस फीट में ये है। तो सत्ताईस फीट में आपको तीन बेडरूम, किचन, लेट बाथ, स्टेयर्स, आंगन वगैरह देखने को मिल जाता है। तो लो बजट हाउस प्लान है, ग्रामीण इलाके के लिए बहुत ही बेहतरीन प्लान होने वाला है। इसलिए मैंने आपको जूम करके और दिखा देता हूँ, इससे आपको उसका प्रॉपर व्यू समझ में आ जाए। फ्रंट में मैंने दो विंडो दिया है जिससे आप आसानी से घर को समझ पाएँ। तो चलो अब हम पूरा टिन सेट रख लेते हैं और इसका लास्ट फ्लोर डिस्कस कर लेते हैं। तो लास्ट फ्लोर पर कुछ भी डिजाइन नहीं किया, चारों तरफ साढ़े तीन फुट का बाउंड्री, और स्टेयर्स को रखने के लिए गुमटी और उस पर ये विंडो लगा दिया है, और लास्ट में ये गुमटी को भी ढक दिया है और ये ग्रिल लगा दी है जो कि नॉर्मल सी ग्रिल है। आपका पूरा मकान बनकर रेडी हो जाता है आपका तीस बाई पैंतीस फीट में। तो मॉडल कैसा लगा जरूर बताएं, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों जरूर कर लें, यहाँ पर आपको लगातार अपडेटेड और नए नए मॉडल्स मिलते रहते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। Thanks for watching.